जब इस घटना की सूचना मिली तो गांधीनगर पुलिस मौके पर पहुंची। वहां कुछ खून के छींटे गांव के एक घर के आसपास देखने को मिले, जिस पर पुलिस ने हत्या होने की आशंका पर जांच शुरू की तो पास के कुएं में पत्थर से बंधा हुआ युवक का शव दिखाई दिया। वहीं एसडीआरएफ की मदद से पुलिस ने शव को बाहर निकालकर पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए भेजा, जिसमें हत्या करने की बात सामने आई। इसी आधार पर पुलिस ने कुएं के आसपास के घरों में पूछताछ की तो पता चला कि आरोपी के द्वारा मृतक से पाँच हजार रुपए उधार लिए गए थे, जिसे लेने के लिए मृतक आरोपी के घर गया हुआ था। इसी दौरान आरोपी ने उस पर लाठी डंडे से वार कर उसे घायल कर दिया और फिर घर में रखी कुल्हाड़ी से मार कर उसे मौत के घाट उतार दिया, जिसके बाद आरोपी ने शव को पत्थर से बांधकर कुएं में फेंक दिया। बता दें कि गांधीनगर पुलिस ने धारा 302, 201 के तहत अपराध पंजीबद्ध कर आरोपी को साइबर सेल और गठित पुलिस टीम की मदद से गिरफ्तार कर लिया है।